So hello guys, welcome back to my YouTube channel. और आज का वीडियो तुम लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, because आज के वीडियो में कुछ ऐसी ट्रिक्स के ऊपर बात करने वाले हैं जो काफ़ी सारी एक तरह से मिथ्स बनी हुई हैं, बट लोग उनके पीछे ऐसे भाग रहे हैं जैसे तो उसके बिना गेम में दे कांट इवन सर्वाइव। तो सारी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। और उससे पहले अगर तुम लोग कस्टम्स वगैरह खेलते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रहा हूँ मैं डिस्कॉर्ड के, तुम लोग वहाँ से जाके ज्वाइन कर सकते हो। डेली वहाँ पे कस्टम्स हो रहे हैं और बैटल ग्राउंड भी आने वाला है, तो प्रैक्टिस करने की तो भाई ज़रूरत होएगी ना, वरना नूब के नूब ही रह जाओगे। तो यस, ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रहा हूँ। और फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। तो गाइस, वीडियो का तुम लोग थंबनेल देख के समझ ही गए होंगे कि वीडियो किस टॉपिक के ऊपर होने वाली है। तो सीन क्या है, काफ़ी लोगों को ये लगता है कि अगर वो लोग पबजी में जिगल नहीं करेंगे या एक मूवमेंट नहीं देंगे तो वो बंदे को नहीं मार सकते, ठीक है। तो ऐसा कहीं ना कहीं हद तक सही बोल सकते हो, बट ये चीज़ हर जगह पे लागू नहीं होती। तो वीडियो में रिक्वेस्ट एक ही है, वीडियो में लास्ट तक बने रहना, तुम लोग को लास्ट तक सारा कुछ समझ आ जाएगा जो मैं तुम लोग को बताना चाह रहा हूँ exactly. So guys, tips and tricks को स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ बोलूँगा कि गेम के अंदर तुम्हारी जॉयस्टिक की मूवमेंट से ज़्यादा अच्छा, मतलब जॉयस्टिक की मूवमेंट तो तुम्हारी बाद में तुम्हें अच्छी करनी पड़ेगी, उससे पहले तुम्हारे एम अच्छे होने बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और इस चीज़ का मैं तुम्हें एक लाइव एग्जांपल दिखा सकता हूँ, तो एक क्लिप देखो ज़रा।
मार दो भाई।
तो भाई तुमने यहाँ पे क्लियरली देख लिया होगा क्लिप में कि मॉर्टल ने सामने बंदे को कितनी ईजिली विदाउट मूवमेंट दिए मार दिया। कैसे मार दिया? Because mortal का एम यहाँ पे अच्छा था। वहीं पे सामने वाले बंदे ने तुम लोगों ने देख लिया कि कितनी ज़्यादा खतरनाक मूवमेंट सी दी थी, जिगल वगल जो भी दिया था, बट उसके बावजूद भी वो नहीं मार पाया और मॉर्टल ने उसको ईजिली टेक डाउन कर दिया। अब यहाँ पे डालने को मैं अपनी क्लिप भी डाल सकता था, बट तुम लोग हमारी जो छोटे यूट्यूबर्स होते हैं वो क्लिप्स डालते हैं ना, तो उसमें तुम लोग क्या कहते हो, तो सामने वाला बंदा भाई तेरा खरीदा हुआ है, सामने वाला बंदे को तूने ऐसे ही करने को बोला हुआ था। तो that's why मैंने ये वाली क्लिप यूज़ करी ताकि तुम लोग को यकीन आ सके जो मैं बताना चाह रहा हूँ। तो सबसे पहले ट्राई करो कि तुम अपने एम अच्छे करो, उसके बाद मूवमेंट पे ध्यान देना, because अगर तुम लोग का एम अच्छा नहीं होगा ना तो तुम लोग जितनी मर्जी मूवमेंट दे दो तुम्हारा एम और भी ज़्यादा ख़राब होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे तुम लोग अगर देखो तो मोस्टली बंदे ना जिगल इस टाइप का देते हैं, लेफ्ट राइट करके, ठीक है। अब ये वाला जिगल ना तुम्हें यहाँ पे देखने में लग रहा होगा बहुत ही कम जिगल हो रहा है, ठीक है, बट इन रियलिटी अगर तुम लोग एनिमी के प्रोस्पेक्टिव से देखोगे ना, पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे, तो ये जिगल काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है और उसको एम लेने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है। तो सबसे पहले तो तुम लोग को क्या ट्राई करना है कि तुम लोग को ट्रेनिंग ग्राउंड में या कहीं पे भी यार क्लासिक में चले जाओ, कहीं मर्जी चले जाओ, अपने एम को इम्प्रूव करना है। और एम को इम्प्रूव कैसे कर सकते हो, एक जगह पहले खड़े रह के शूट करो कहीं पे, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट टारगेट्स पे एक जगह खड़े रह के, ठीक है। उसके बाद तुम्हारे पहले तो स्टैंडिंग एम सही होने चाहिए, ठीक है, और उसके बाद तुम लोग धीरे धीरे मूवमेंट करके एम देना, एम लेके बंदे को मारना स्टार्ट करो। Because अगर तुम्हारे एम अच्छे नहीं होंगे और उसके बावजूद भी तुम मूवमेंट करोगे तो तुम्हारा एम और भी ज़्यादा बिगड़ेगा और कहीं ना कहीं तुम्हारे माइंड में ना एक फ्रस्ट्रेशन टाइप सा आ जाएगा कि नहीं यार मुझसे नहीं हो रहा, छोड़ो मैं नहीं खेल सकता, मतलब मेरे को मज़ा ही नहीं आ रहा गेम में। ये मतलब तुम लोग के साथ सिचुएशन हो सकती है, ठीक है। अब तुम्हें इस क्लिप में दिखेगा कि एक जगह मैं खड़े होके ना मार के थोड़ा थोड़ा सा मूवमेंट कर रहा हूँ, मतलब जीगल नहीं कर रहा बट हल्का सा राइट साइड हो रहा हूँ, उसमें थोड़ी सी मेरी मूवमेंट है बट बहुत ज़्यादा नहीं है कि मेरा एम भी बिगड़े। तो यहाँ पे ईजिली मैं मतलब देखोगे तुम सभी बोर्ड्स के हेड पे एम ले पा रहा हूँ काफ़ी ईजिली। और यहाँ पे ये भी नहीं है कि मैं बहुत ज़्यादा मूवमेंट दे रहा हूँ कि मेरा एम भी बिगड़े। तो फर्स्टली तुम्हें ये ट्राई करना है कि तुम्हें हल्की हल्की मूवमेंट देनी है, बहुत कम कम, या तो राइट लेफ्ट चले जाओ या फिर सीधा राइट रहो या फिर थोड़ा सा लेफ्ट रहो। इससे क्या होएगा, तुम्हारे एम भी ख़राब नहीं होंगे एंड तुम्हें प्रैक्टिस भी काफ़ी अच्छी मिल जाएगी, ठीक है। और अभी तो गेम नहीं आया तो तुम लोग क्लासिक्स में भी अपना प्रैक्टिस कर सकते हो, क्या ही दिक्कत है, केडी तो कम होगा, मरोगे तो इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं होगा। मतलब मेन तो तुम्हें अपनी कस्टम्स या टूर्नामेंट्स में परफॉर्मेंस चेक करनी है ना, तो ये चीज़ तुम लोग ट्राई कर सकते हो बिल्कुल गेम में।
निकाल निकाल। नोवा को लपेटो एक साथ एक बार में।
तो यार तुम लोग को ये वाली क्लिप्स देख के भी इतना तो समझ आ गया होगा कि तुम्हारी मूवमेंट उतना ज़्यादा मैटर नहीं करती जितना तुम्हारा एम मैटर करता है। तो ट्राई करो कि तुम लोग अपनी एम के ऊपर ज़्यादा प्रैक्टिस करो instead of giving that movements. और मूवमेंट्स तो तुम यार कभी भी दे सकते हो, मूवमेंट में ज़्यादा कुछ नहीं करना होता, मेन है तुम्हारी एम प्रैक्टिस होनी चाहिए। और एम प्रैक्टिस कैसे होगी, टीडीएम खेलते हो तो भाई एम असिस्ट ऑफ करके खेलो, ठीक है। मरोगे जहाँ पे बीस किल ले रहे हो वहाँ बीस किल नहीं ले पाओगे, बीस की जगह वो सात आठ दस बारह रह जाएंगे। बट येस, यही चीज़ तुम्हें आगे जाके काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देगी। और मतलब ये लगा लो, अगर तुम एम असिस्ट ऑफ करके खेलते हो ना तो एक बार तो तुम्हारे को ये लगेगा कि तुमसे बिल्कुल नहीं खेला जा रहा, मतलब बिल्कुल तुम ईजीली मरोगे बंदों से। बट तुम्हारी जब प्रैक्टिस हो जाएगी ना, और उसके बाद जब तुम या कस्टम खेलोगे या कोई भी मैच खेलोगे, क्लासिक भी खेलोगे ना अगर तुम, तो तुम्हें पता चलेगा कि तुम्हारा एम कितना ज़्यादा इंप्रूव हुआ है। विद एम असिस्ट तुम फिर मतलब कतई फाड़ वाड़ दोगे लोगों की और कुछ नहीं। एंड यार देखो, और तुम लोग को ये चीज़ तो पता ही होगी कि तुम्हारा जो डिवाइस और पिंग है वो बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है। कोई भी फाइट ले लो, अगर तुम जिगल दो ना दो, अगर तुम्हारे पास एक अच्छा डिवाइस है और एक अच्छा पिंग है तो सामने वाला बंदा जितना मर्जी फास्ट जिगल दे ले, और उसके पास अगर बेकार डिवाइस है जितना मर्जी फास्ट जिगल दे ले, कहीं ना कहीं तुम उसे ले जाओगे। बिकॉज तुम लोगों ने एक्सपेरिमेंट्स देखे होंगे यूट्यूब पे, बहुत सारे डलते रहते हैं कि thirty F P S device versus sixty F P S device, same time पे दोनों बंदे शूट कर रहे हैं तो सिक्सटी एफ पी एस वाला मार रहा है तो नाइन्टी एफ पी एस आ गया, और मोस्टली लोगों के डिवाइस में नाइन्टी एफ पी एस अभी सपोर्ट नहीं करता। बट जिनके पास अंधा माया वाया है वो लोग अपना मस्त लेके बैठे हैं नाइन्टी एफ पी एस वाला डिवाइस, तो कहीं ना कहीं इन चीज़ों का एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता है उस प्लेयर को जिसके पास वो अच्छी और एक महंगी डिवाइस होती है, ठीक है। तो तुम्हें बस यही करना है। अब देखो यहाँ पे मैं तुम्हें दिखा रहा हूँ कि ग्रोज़ा से मैं ऑलमोस्ट ये वन सेवेंटी वन एट्टी के आसपास था, और रेड डॉट से मैं इसको गिराने की कोशिश कर रहा हूँ। और ऐसा इसलिए है क्योंकि एम प्रैक्टिस करनी है। इन जनरल ग्रोज़ा इतनी दूर यूज़ नहीं होती, बट फिर भी मैं इसलिए प्रैक्टिस कर रहा हूँ कि कभी कभार ऐसी सिचुएशन होता है कि हमारे पास कोई अच्छा गन नहीं है बट फिर भी हमें इतनी दूर फायर करना पड़ जाता है, तो उसके लिए हमें प्रैक्टिस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो गाइस बस यही थी आज की वीडियो एंड तुम लोग को समझ आ गया होगा कि मूवमेंट से ज़्यादा तुम्हें अपनी एम की प्रैक्टिस करनी है। जिगल करना तुम कभी भी सीख सकते हो बट एम तुम्हारे ख़राब होंगे तो कोई फ़ायदा नहीं है। सो यस मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली वीडियो के अंदर बहुत ही जल्दी। एंड यही उम्मीद करूँगा कि तुम लोग को वीडियो भी पसंद आया होगा। और वीडियो पसंद आया और अभी तक लाइक नहीं किया तो भाई बहुत ही गलत चीज़ है। फटाफट से लाइक का बटन दबा दो, हंड्रेड लाइक्स का टारगेट है। I know कि नहीं होने वाला बट फिर भी मांगने में क्या ही जाता है। और यस मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली वीडियो के अंदर। और कस्टम्स का मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया लिंक, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। कोई भी प्रॉब्लम आए इंस्टाग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे आके तुम मतलब जो भी प्रॉब्लम आती है मेरे से पूछ सकते हो। I will try my best to sort that out. और yes bye bye guys, take care.